10 इसका मतलब है 2007 2006 2006 2006 में आपका जन्म हुआ 2030 तक आप कितने साल की हो जाएंगी 24 जब आप 24 साल की होंगी तब भारत में हर किसी के गुजारे के लिए जितना पानी चाहिए उसका सिर्फ 50 प्रतिशत ही रह जाएगा क्या आपको प्यासा रहना अच्छा लगता है नहीं मगर इसके शुरुवात हो चुकी है नदियों का करीब 40 प्रतिशत पानी सूख चुका है और ऐसी आशंका है कि अगले 20 सालों में 60 प्रतिशत पानी सूख जाएगा कई नदियां जो हजारों सालों से बहती आई है अब सिर्फ बरसात में बहती है मैं बारा से सत्रा साल के उम्र तक हर दिन कावेरी नदी में तैरा करता था सत्रा के उम्र में मैंने अपनी खुद की नाव बनाकर कावेरी में 163 किलो मीटर की यात्रा 12-13 दिनों में की थी ये बड़ा ये शांदार अनुभव था लेकिन आज अगर आप कावेरी में जाकर नाव चलाने की कोशिश करेंगे तो आप चटानों में अटक जाएंगे क्योंकि उतना पानी नहीं बचा है हमें एक बात साफ साफ समझनी होगी लोग सोचते हैं कि पानी के कारण पेड है नहीं पेडों के कारण पानी है ये बात आपको समझनी होगी तो इन नदियों में जान फूंकने के लिए हमें एक चीज करनी होगी हमें ये पक्ता करना होगा कि नदियों के दोनों तरफ कम से कम एक किलोमीटर की चोड़ाई में पेड़ी पेड़ हो अगर वो सरकारी जमीन है तो वहाँ जंगल लगाए जाए अगर वो किसी किसान की जमीन है तो वहाँ फलों और औशदियों के पेड़ या बगीचे लगाए जा सकते है इसका मतलब है कि हम सभी को ये पक्का करना होगा कि हम भोजन में कम से कम 30 प्रतिशत फल खाएं अगर हमारे भोजन का 30 प्रतिशत हिस्सा पेड़ों से आने वाले फल होंगे केवल तभी किसान फलों की खेती करके उसे हमें बेच सकते हैं तो हम ये सारी योजना तयार कर रहे हैं अपनी नदियों को बचाने के लिए क्योंकि मैं ये देखना चाहता हूँ कि जब सौ साल बाद आप बुड़े हो जाएंगे हमारी नदियां तब भी वैसे ही बहती रहें जैसे मेरे बच्पन में बहती थी मैं चाहता हूँ कि आप ये देख सकें अगर ऐसा होना है तो हमें एक मस्बूत सरकारी नीती की जरूरत होगी सरकार नीती बनाने के लिए तयार है मगर हम सभी को मदद करनी होगी लोकतंतर का क्या आर्थ है हम सभी को मदद करनी होगी तभी वो ऐसा कर पाएंगे तो एक काम कीजिए हम लोग प्रधानमंत्री जी को एक पत्र लिखेंगे आप स्कूल की तरफ से लिखें लेकिन अगर आप अपनी तरफ से भी लिखना चाहें तो लिख सकते हैं स्कूल की तरफ से जाने वाले पत्र में आप सभी अपने हस्ताक्षर कीजिए ठीक है, हम ये पत्रों उन पर दबाव डालने के लिए नहीं भेज रहें, बलकि उन्हें ये बताने के लिए, कि वो इसके लिए जो भी काम करेंगे, उसमें हम सभी उनके साथ हैं, लोकतंत्र का यही मतलब है, है न, जब तक हम सभी उनकी मदद न करें, क्या वो कोई की चीज कर सकते हैं, तो हमें उनकी मदद करनी होगी, इसलिए नदी अभियान, हम मदद करें, तो मदद करने के लिए, हम बात कर रहें हैं, सिर्फ एक मिस्ट कॉल देने की, आपके पास फोन नहीं है, आपके परिवार में किसके पास फोन हैं? हाँ, आपको ये पक्का करना है कि वो mist call दें आपको नंबर पता है बताईए आठ शून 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 नौ आठ शून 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 नौ क्या आप पक्का करेंगे कि आपके माता-पिता उनके दोस्त और उनके दोस्त हर कोई जो पानी पीता है वो mist call दें आया ना जो लोग पानी नहीं पीते उन्हें हम छोड़ देंगे बाकी हर कोई जो पानी पीता है उससे नदी अभियान में मदद करनी चाहिए क्या हमें काम पूरा करेंगे ये काम ऐसे होगा आपको एक नदी की तरह गरज न होगा वरना एक सूखी नदी की तरह हाँ पूरे वेक से उमरती नदी की तरह का ये क्या हमें काम पूरा करेंगे